नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने GARIB RAJA 1.0 YouTube channel पर। दोस्तों, मैं आज आपके लिए इस वीडियो में मूल निवास ओबीसी सर्टिफिकेट या राज्य सरकार का कोई भी सर्टिफिकेट को आप किस प्रकार ट्रैक कर सकते हैं, यानी कि वो कहां तक बन चुका है को किस प्रकार आप देख सकते हैं, वो भी अपने फ़ोन पर। इसके लिए आपको किसी भी ई मित्र सेंटर पर जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के यूसी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सर्च में टाइप करना है ई मित्र। टाइप करने के बाद में आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आपको सबसे पहले इसमें दिखाएगा ई मित्र, तो ई मित्र पर जाके एंटर करना है। एंटर करने के बाद में यहाँ से आपका पेज ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद में राज्य सरकार का ऐड आएगा, जिसे क्लोज पर जाके बंद कर देना है। बंद करने के बाद में आपको इसमें कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा होगा होम, अबाउट, डाउनलोड और ऑनलाइन वेरिफिकेशन सेक्शन, यानी ट्रैक ट्रांजैक्शन। आपको ट्रैक ट्रांजैक्शन पर जाना है। जाने के बाद में इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद में ये पेज यहाँ से ओपन हो जाएगा। ओपन हो जाने के बाद में दोबारा ऐड आएगा, जिसे क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद में आपको दिखेगा ट्रांजैक्शन आईडी और रिसिप्ट नंबर। यहाँ पर आपके पास जो भी है उसे इसमें एंटर कर देना। मेरे पास ट्रांजैक्शन आईडी है, मैं इसमें एंटर कर देता हूँ। एंटर करने के बाद में आपको यहाँ से इसे सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद में आप इसे नीचे स्क्रॉल करते हो तो आपको इसमें अपना स्टेटस आपको दिख जाएगा, जो कि सक्सेस हुआ है। ये आपका पेंडिंग भी हो सकता है। यहाँ से आपको क्या बनवाया आपने ओबीसी वो दिख जाएगा। Transaction ID number, receipt number आपका जिस नाम से बनाया वो कंप्लीट यहाँ से आपको दिख जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, लाइव क्रिस्टल पर जाना है। लाइव क्रिस्टल पर जाके आप नीचे देखते हैं तो आपको इसमें आपका फॉर्म का स्टेटस दिख जाएगा कि वो कहाँ तक बना हुआ है, सबमिट हो गया है, प्रोसेसिंग में चल रहा है या किस अधिकारी के उस पर सिग्नेचर हुए हैं या वेरीफाई हो गया। लास्ट में दोस्तों आपको दिखेगा इसमें कम्प्लीटली अप्रूव, और अगर किसी भी अधिकारी द्वारा उसे बैक कर दिया है तो आप उसमें दोबारा डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाना पड़ेगा। फाइनली वो अप्रूव हो जाएगा। अगर दो बार अप्रूव हो जाता है तो आपका डॉक्यूमेंट्स फाइनली बन जाता है। इसको आप किसी भी ई मित्र सेंटर पर जाके प्राप्त कर सकते हैं और यहाँ से आप वेरीफाई सर्टिफिकेट पर जाके आप इसे देख भी सकते हैं कि मेरा सर्टिफिकेट यहाँ से बन चुका है या नहीं बन चुका। दोस्तों मेरा बन चुका है तो मैं यहाँ से इस सर्टिफिकेट को डाउनलोड भी कर सकता हूँ। दोस्तों मैंने वीडियो में डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट की लिंक दे रखी है, आप वहां से जाके भी इसे डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना, और वीडियो से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।